हाँ जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं 24th question करना। तो क्वेश्चन है आपका रे ऑप्टिक्स से, ठीक है। हम लोग फिजिक्स का रिवीजन कर रहे हैं। तो क्वेश्चन में ऐसा बोला गया है कि आपके पास दो लेंसेज हैं, ठीक है। एक है कन्वेक्स लेंस जो कि बाई कन्वेक्स लेंस है। बाई कन्वेक्स लेंस का मतलब आपको पता है क्या होता है, ये होता है, ठीक है। और आपका जो प्लेनो कनकेव लेंस है दूसरा, प्लेनो कनकेव का मतलब एक तरफ कनकेव है दूसरी तरफ प्लेनर है, ठीक है। अगर बाई कनकेव बोलता तो इस तरीके से बोला जा सकता था, अच्छा कनकेव कन्वेक्स बोलता तो इस तरीके से, ठीक है। तो ये छोटे छोटे टर्म्स है, आपको पता होनी चाहिए। क्वेश्चन में ये बोला गया रहा है कि दोनों को अगर कंबाइन कर दे तो जो इफेक्टिव फोकल लेंथ आएगा वो कितना आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आसान हो जाता है अगर दोनों का फोकल लेंथ दिया होता तो आप सीधा क्या करते हैं, 1/f1 plus 1/f2 कर लेते तो 1/f effective निकल जाता है। चूँकि यहाँ पे दिया नहीं गया है कि क्या क्या नहीं दिया गया है, फोकल लेंथ दोनों की नहीं दी गई है, तो हमें पता चल रहा है कि हमें फोकल लेंथ निकालनी पड़ेगी दोनों का, तब जाके दोनों को जोड़ना पड़ेगा और इसी तरीके से जोड़ना है हमें, ठीक है। तो देखिए, अब अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया जाता है और अगर आपसे पूछा जाता है कि फोकल लेंथ क्या होगा, तो आपको समझ आना चाहिए कि आपको यूज़ करना है क्या, लेंस मेकर फार्मूला, ठीक है। मैं एक बार लेंस मेकर फार्मूला लिख देता हूँ। देखिए क्या होता है, 1/f is equal to nu two कर लिया, चलो यहाँ पे n2 लिखा है तो n2 minus n1 divided by n1, 1/r1 minus 1/r2। ये आपका है फॉर्मूला, कौन सा, लेंस मेकर फार्मूला। अब इस फॉर्मूले को यूज़ करना है, इसमें क्या चीज़ n2 है क्या n1 है, ये आपको समझ में आना चाहिए। अगर आपके पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कन्वेक्स लेंस का n1 दे रखा है तो मैं अगर इसका f1 निकालूँ, मतलब फोकल लेंथ निकालूँ कन्वेक्स लेंस के लिए, तो क्या लिखूँगा, 1/f1, ठीक है। अच्छा, n2 क्या है, n2 वो होगा जो मीडियम का होगा, ठीक है। मीडियम यहाँ पर क्या है, सॉरी not medium का, n2 वो होगा जो आपके लेंस का होगा। तो लेंस का यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, n1 है, ठीक है। देखिए फॉर्मूला मैंने लिख दिया है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, इसमें क्या चीज़ कौन सी है वो आपको खुद सोचना है ना। तो n2 यहाँ पर है आपका लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो वो हम लिख लेंगे n1। अच्छा, n1 होता है आपका सराउंडिंग मीडियम, मीडियम कुछ ना बोला जाए तो 1 मानना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से नीचे भी 1 कर लीजिए। अच्छा, R1 R2 क्या है, ये रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको गिवन होता है, ठीक है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर यहाँ पर चूँकि बाय कन्वेक्स है और इक्वी कन्वेक्स है, इक्वी कन्वेक्स का मतलब ये है कि दोनों का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो दोनों का क्या होगा, दोनों सरफेसेस का सेम होगा। आ रही है ना बात समझ में? इस वजह से are given है, अगर अलग अलग होता तो R1 R2 आपको दे दिया जाता, तो उसमें भी ज़्यादा कुछ आपको कुछ करना नहीं है, उसके हिसाब से आप लिख लेते। अच्छा, लेकिन R1 and R2 with sign रखना है। तो देखिए अगर मैं ऐसे सोचूं तो ये आपका होता है R1। तो R1 रे मान लीजिए इधर जाएंगी, तो रे इधर जाएंगी तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा आपका नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो एक इसमें R1 positive आएगा, एक R1 इसमें नेगेटिव आने वाला है। तो एक R को पॉजिटिव रखते हैं, दूसरे R को माइनस में रखते हैं, ठीक है। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगी N1 minus 1 2 by R। Check कर लीजिए एक बार, ठीक है, समझ आए ना। तो ये हो जाएगा आपका F1। अच्छा, ऐसे ही F2 निकाल लेते हैं। F2 में क्या है, कनकेव है, तो ठीक है। तो इसका कैसे करेंगे, तो यहाँ पर जो N2 की वैल्यू है इस फॉर्मूले के हिसाब से N2 की वैल्यू यहाँ पर N2 ही है, -1 सराउंडिंग मीडियम 1, ठीक है, इस तरीके से R। अब R की वैल्यू रखनी है, अब यहाँ पे सोचना है कि क्या रखना है क्या नहीं रखना, ठीक है। तो एक बात बताइए, ये जो है इस तरीके से होगा ना, इसका जो इसका सरफेस है इसके लिए ये वाला जो सरफेस है ये, ठीक है, रे ऐसे आ रही थी मान लीजिए, तो ये वैल्यू रेडियस ऑफ कर्वेचर इधर होगा तो इधर होगा, तो नेगेटिव में नापेंगे, है ना। तो इसके वजह से इसका मतलब ये समझ आ रहा है कि R1 जो होगा वो मेरा माइनस में आएगा, तो मैं माइनस लगा लेता हूँ, एक मिनट, 1 बाय मतलब -1 बाय are, ठीक है। फिर माइनस, फिर क्या करें माइनस, उसके बाद दूसरे वाले का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है सरफेस का वो तो इन्फानाइट हो जाएगा क्योंकि प्लेनर है, तो यहाँ पे इन्फानाइट लिख लेते हैं, ठीक है। तो इन्फानाइट करके दिए तो जीरो हो जाएगा, तो बचा कितना 1 by F2 is equal to N2 minus 1, अच्छा और ये माइनस सबसे आगे चला जाएगा बाय 1 बाय are. तो आपके पास दोनों का फोकल लेंथ आ चुका है, समझ आ रही बात, दोनों का क्या आ चुका है, फोकल लेंथ आ चुका है, ठीक है। बस इस फोकल लेंथ को क्या करना है, सिंपली जोड़ देना है। थोड़ा याद कर लीजिए, ये क्या है N1 minus 1 2 by R, और ये क्या है minus N2 minus 1 1 by R, ठीक है। तो देखिए, तो F1 था आपका N1 minus 1 2 by R, F2 था आपका minus N2 minus 1 by R, ठीक है। मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था दोनों का इफेक्टिव करना है तो दोनों को जोड़ देना है, पर किस तरीके से जोड़ना है, इस तरीके से जोड़ना है, ठीक है। जोड़ दीजिए ज़रा, N1 minus 1 2 by R plus N2 minus 1 by R। इसको सॉल्व करेंगे तो आपको समझ आ रहा है कि नीचे R LCM ले लेंगे हम लोग, ठीक है, डायरेक्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए अगर LCM आपने ये ले लिया, ठीक है, तो अब जस्ट आपको ऐड ही करना है, ठीक है। ये इसके साथ गुना करोगे तो कितना हो जाएगा 2n1, ठीक है। ये इसके साथ गुना करोगे तो -2 आएगा और यहाँ पर एक -1 है और ये बाहर जाके प्लस हो जाएगा, इसका मतलब मेरे को -1 मिलने वाला है, ठीक है। तो मैं उस -1 को यहाँ लिख लेता हूँ। और क्या, अच्छा ये क्या है, ये मेरा माइनस में ही रहेगा तो -n2, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये सही किया ना मैंने, ठीक है, सही लग रहा है, ओके ओके, हाँ ठीक है। तो 1/f आ गया, ये आपका क्या आएगा 1/f आया, ठीक है। f आप निकालोगे, उल्टा कर दोगे इसको, ठीक है, r by 2n minus n2 minus 1 हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये जो आया है ना, ये क्या आया है, ये आपका आया है इफेक्टिव फोकल लेंथ, जो कि आपसे पूछा जा रहा था, ठीक है। अरे f करोगे तो ये आएगा r by 2n minus n2 minus 1, ये आपका इफेक्टिव फोकल लेंथ आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, लेकिन आपसे ना एक और क्वेश्चन पूछा गया है, ये पूछा गया है कि आप ये बताइए कि ये जो आया था n1 minus n2, sorry क्या आया था हमारा, 1/f is equal to 2n1 minus n2 minus 1 by r, ये आया था ना। हाँ, इसमें ऐसा क्या करें कि ये जो लेंस है ना, ये कन्वर्जेंट लेंस की तरह बिहेव करे। किसकी तरह बिहेव करे? कन्वर्जेंट लेंस की तरह। अब कन्वर्जेंट लेंस होता है कन्वेक्स या वो कनकेव, कन्वेक्स होता है कि नहीं। अब कन्वेक्स लेंस की तरह बिहेव करना है तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये जो F1 की वैल्यू आएगी, जो भी आएगी, ये कुछ इस तरीके से होना चाहिए कि इसकी वैल्यू पॉजिटिव में आए। समझ रहे बात को, क्या इसमें आए? पॉजिटिव में आए। इसका मतलब, या फिर ऐसे कर लो 1/r है, sorry r by f is equal to n1 minus n2, ये ठीक है। जो भी ये वैल्यू आएगी ये कैसी आनी चाहिए, या फिर ऐसे ही कर लो ना, जो भी पहले बताया उससे भी किया जा सकता है कि 1/RF की वैल्यू क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। पॉजिटिव का मतलब क्या होता है, ज़ीरो से ज़्यादा होना, ठीक है। पॉजिटिव का मतलब क्या होता है, ज़ीरो से ज़्यादा। इसका मतलब ये r sorry 2n1 minus n2 minus 1 by r should be more than 0, ठीक है। अब ये इधर चला जाएगा तो ज़ीरो हो जाएगा, तो क्या बचा n1 minus n2 minus 1 should be more than 0, ठीक है। अब इसी को थोड़ा इधर उधर कर लेते हैं, ये इधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा 2n minus n2 is more than 1, ठीक है। हमें चाहिए कि वो रिलेशन जिससे आपका ये जो पूरा लेंस है कन्वर्जेंट लेंस की तरह बिहेव करे। तो चलो मैं n2 निकालना चाहता हूँ, तो n2 कैसे निकालूंगा मैं, चलो n1 निकालना चाहता हूँ तो n1 कैसे निकालूंगा, n1 निकालूंगा N1 is equal to, मतलब N1 should be more than किसके, 1 प्लस N2 by 2, ठीक है। तो ये रिलेशन आपका होना चाहिए क्या करने के लिए, इस लेंस को कन्वर्जेंट बनाने के लिए। समझ आ रही है? अच्छा ये समझ आया क्या किया क्या, अरे इसको इधर लेके गया तो प्लस हो जाएगा, फिर इसको नीचे से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये समझ आया कि N1 की जो वैल्यू है, लो भाई भूल गया मैं तो, क्या था जो भी था, मतलब N1 plus N2 by 2 था शायद, है ना। जो भी ये वैल्यू आई, ये वैल्यू N1 की वैल्यू जो है इससे ज़्यादा होनी चाहिए, इससे ज़्यादा होगी तब जाके पूरा जो लेंस है कन्वर्जेंट लेंस की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। तो आप ऐसे ही आप डाइवर्जेंट लेंस के लिए सोच सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है। डाइवर्जेंट लेंस के लिए क्या करोगे, जो ये 1/f है, 1/f is equal to क्या था, 2n1 minus n2 minus 1/r। देखो मेरे को याद भी हो गया, ये वैल्यू होनी चाहिए नेगेटिव में। अब नेगेटिव का मतलब है लेस देन 0 है कि नहीं, तो ये वैल्यू लेस देन 0 होगा, उससे आप N1 N2 का रिलेशन आप निकाल सकते हैं कि क्या होना चाहिए जिसकी वजह से ये डाइवर्जेंट लेंस की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। चलिए thank you.